मत पालो ऐसे अपने बच्चों को कि न वो हवा देख पाए, न पानी देख पाए, न ठीक से जवानी देख पाए। उनको जीवन की सुनामी देखने दो, मजबूत बनने दो, मिट्टियों में खेलने दो, गिरने दो, रोने दो। उनके पीछे थालियां लेकर के मत चलो। थाली लेकर के चलने वाली माएं अपने बच्चों को कभी मजबूत नहीं बनाती, बल्कि जब भूख लगे और रोए, आओ रुक जा, आओ ले, और नहीं खा लो, नहीं मम्मा खा लो, दाल का पानी पियो, प्रोटीन खाओ। अच्छा, किसी किसी का बच्चा भी ऐसा होता है। अम्मा कहते महाराज ये बड़ा कमजोर है, कुछ खाता ही नहीं। बोला हमको खा जाए अब। बताओ महाराज, ऐसा शरीर है, कह रहा कुछ खाता ही नहीं, क्या हमको खाएगा? थाली लेके पीछे घूम रहे हैं। भूख लगने दो। साइंस कहता है अगर भूख लगने के बाद भोजन करते हैं तो दुनिया में कभी दवाई की जरूरत नहीं पड़ती, एक टैबलेट की जरूरत नहीं पड़ेगी, तुम्हारा बच्चा स्वस्थ रहेगा, आनंदित रहेगा, मस्त रहेगा, सुरक्षित रहेगा। तुम बीमार बना रहे हो अपने बच्चों को। हमारे यहां बीमारी, बीमारी के बाद दवाई, दवाई के बाद ऐसे ऐसे माथा सहलाना, उसके बाद साथ में रहना, इसको बड़ा सेवा समझते हैं। बच्चा बीमार ना पड़े तो माता का फिर मां कैसे कहलाएगी बेचारी, बलिदान करने वाली, जबरदस्ती बीमार पड़वा के बलिदान करेगी वो। बच्चों को मजबूत बनने दो, मजबूर मत बनाओ। मेरी मां, तुम्हारे कारण ही कोई महावीर बनता है और तुम्हारे कारण ही कोई दुर्योधन बनता है। मां में इतनी शक्ति है, वो चाहे तो राक्षस के घर में जन्म लेने वाले प्रहलाद को दुनिया का सबसे बड़ा भक्त बना सकती है, केवल मां की कृपा अगर अपने बच्चे पर हो जाए। मां, अगर मां चाहे तो रावण वेदज्ञ श्रुतज्ञ को रावण बना सकती है। मां के ऊपर सब कुछ है। अगर मां ठीक नहीं है, अगर मां के जीवन में आनंद नहीं है, अगर मां अपने बच्चों का रक्षा नहीं करना चाहती, तो याद रखो ये जीवन में आपके बच्चे कभी भी बड़े नहीं बन सकते, कभी भी विशाल नहीं बन सकते।